वेलेकम बैक तो इस चैनल दे सिनिकास अद आज की सेशन के में बात करने जा रहे हैं UP Board और CBC Board Class 10 का Chapter है Food Prints Without Feet तो इसमें क्या है Supplementary Book का नाम भी अपना क्या है Food Prints Without Feet और इसका Chapter का नाम भी क्या है Food Prints Without Feet मतलब क्या है इस पैरो के निसान वहीं बीना पैरों थे तो चलो उन्हों देखते हैं इस कहानी में क्या होता है इस स्टोरी में क्या होता है किस बारे में बात होती है सबसे पहले यह देखते हैं जैसे हमें हमें पता हुए कि सबसे पहले हमें Character देखना होता है और इस story में main character कौने एक ये हैं और इनका नाम है Griffin जो कि एक scientist है अब मैंने ये क्यों बताया आपके objective question में पूछा जा सकता है कि what is the profession of the griffin तो Griffin का profession क्या था तो profession क्या था scientist और उसके बाद में second पूछा जा सकता है कि जो scientist था में मुक्स का नाम क्या था तो क्या हो जाएगा Griffins तो objective question true and false करने के लिए आपको story बहुत must है उसको प्रॉफर तरहीके से आपको देखना चाहिए तो open your book and हम लोग चलो देखते हैं कि इस story में क्या है सबसे पहले हम लोगे start होता है पहले question है हमारे can a man become invisible पहला question है मेरा आप से क्या एक इनसान invisible हो सकता है मतलब को address हो सकता है इस कहां से आप last में comment में करिएगा फकले और अगर पता हो तो अभी कर दीजे ओके next हमारा question है this is the story of a scientist and who discovered how to make himself invisible और यह story है scientist की जो की खोज कर रहा है कि एक इनसान invisible कैसे हो सकता है does he use or misuse his discovery और after completing the story आपको बताना है कि इसने mute किया है इसको मतलब invisible होने को इसको इसने पा लिया था वो drug कि जिससे मैं क्यों होता है invisible तो अब last मैं को बताना है क्या इसने use किया उसका या फिर misuse किया तो चलो start करते हैं पहला पहला आप अपना the two boys started in surprise at the fresh muddy imprints of a pair of barefoot तो अब दो लड़के जो थे उन्होंने क्या किया कि surprise हुए क्या देखके fresh muddy imprints of a pair of barefoot बलब उन्होंने क्या कि कि दो पैरों के लिसान जो थे वो छपे और उन्होंने देखा और वो क्या होगे surprise हो गए and what was a barefoot man doing on the steps of a house in the middle of London तो उन लड़कों ने बोला यार कि London में इस house के stair में इस्टेर में जीने तो इस जीने में वो इनसान क्या कर रहा है वो भी नंगे पैर and where was the man और उन्हें पैर तो दिख रहते निसान तो दिख रहते बस उनको इनसान नहीं दिख रहता तो उन्हें पूछे यार पैर निसान तो है but where was the man inside कहां था as they gauged a remarkable sight met their eyes जैसे उन्होंने देखा तो एक रिमार्करों बहुत अजीब दर्स जो था उनकी आपको सामने आया अब fresh food marks appear from nowhere एक fresh मतलब यह से हम लोग क्या रखते हैं teacher पर रखते हैं और वो पैर इधर रखदो बगल पर तो क्या होते हैं कि वो दिखते हैं अभी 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 छापे हुए है तो fresh muddy जो inference थे उसको दिखे एंड हर जगह दिख रहते एंड further food prints followed और उन्हों ने उन fruit prints को क्या किया और फॉलो किया दूर तक उन्हों क्या क्या फॉलो किया one after another descending by steps and progressing down the stress जैसे जैसे गली क्या ओर थी आगे वो बढ़ रहा था वैसे पैर अगने साथ हलके होते चले जा रहे थे और यसा होता भी है जैसे च्छत पर बानी बरस्ता है तो प्रूरी च्छत पर बनाते तो दो-तीन इस्टेप हमारे कादे से बंते हैं पूरे उसके पानी हमारे पैर तो यह लड़के उसे निसानों को फॉलो कर रहे थे तो कुछ समय बात क्या हुआ हो निसान हलके पड़ते हैं हलके पड़ते हैं ठीक है एंड ड़ाइस फॉलोड फैस्नेटेड अंटिल अमड़ी इंप्रेशन विकेम फैंटर एंड फैंटर लड़कों ने तक तक पीछा ग तरीके सब निसान क्या होगे खातम होगे एंड दा एक्स्प्लिनेशन ओपर स्टोरी दो मिस्टीरियस वास रिली सिंपल एनग और एक्स्प्लिनेशन जो यह कर रहा है तो इसमें एक रहस से लग रहा है अब रहस क्या है हमें भी पता चुनना चाहिए वही इंसान इंसान आतो रहें तो कहां से आ रहें कि इंसान पर अपिर नहीं था एंड आप्ट एक्सपेरिमेंट जो कि उस चीज के वारे में खोज कर रहा था जुश्ते की इंसान ट्रांस्पारेंट कैसे हो सके और गृफिन जो था एपने यह एक्सकेरिमेंट के ओपर करते हैं कि किस सरह के से हुमन की बोडी के वाजपरी है transparent हो सकती है and finally he swallowed certain rare drugs and his body became transparent as a seat of glass और फिर लास्ट में किया कि इन्होंने एक rare drug मतलब दवा ले जो कहीं उबलग नहीं थी उसको इन्होंने किया कि swallow मतलब निगल लिया अब जैसे ही निगला इनकी body का हुई transparent like a seat of glass मतलब glass जो हता है अपना transparent उसी क्लाइब का होगी इनका सरीर बट आगे देखोई चीह और रिखी हुई है तो it also remained as solid as glass वो transparent तो होगे थी काच की तरीके बट वो solid भी थी काच की तरीके मतलब वो body दिख तो नहीं रेदी बट ऐसा कोई हाथ रखे तो वो solid थी like a seat of glass and brilliant scientist though he was अब वो brilliant scientist भले ही था बट ग्रीफिन जो था लॉलेस परसन था मतलब उसके लिए रूल और नियम रेवलेशन कुछ माहिने नहीं रखते थे इस landlord disliked him and tried to exact him उसका landlord था जहां पर किराय में रूम लिये हुए था वो से dislike करता था लुपकुली पसंद नहीं करता था और वो उसे घर से भगानी कोशिस कर रहा था मतलब rented room था उसने बोला यार अडा उसको किराय था अच्छा ये नहीं है तो उसे भगाना चाहता था इसी का बतला लेनी चक्कर में घर पे क्या लगा दिया आग लगा दिया ठीक है and to get away without being seen he had to remove his cloth और बिना दिखे वहां से क्या हुआ भागा अब बिना दिखे भागने के लिए अब इसको कपड़े भी पूरे हटाने पड़े तू मनलब क्या है बिना कपड़ों के भगा और घर पर उसके पाल रहा नहीं उसके बाद हो क्या हुआ अब इसकी वेश से क्या हुआ वो घर के बिना हो गया और बटक रहा था तू घर तो था नहीं घर मोशना आग लगा दी ऑपी क्या है दर बदर बटक रहा था विदाउट क्लोस बिना कपड़ों के कपड़े उतार चुका था कि बोड़ी ट्रांग तरेंट थी अगर कपड़े पैंता भी तो हाथ और चाहरा नहीं किसी को तो लोग दर जाते और सक्करते फिर उसके बाद क्या हुआ विदाउट मनी पैसा भी नहीं था अब जब क्लोस और तक तक इन्वीजवल था जब तक कि उसके पैर कीचर में नहीं पड़े और जैसे उसके पैर मट में पड़े कीचर में पड़े तो उसके निसान भी पढ़ने लग गया रोड पे अब कीचर में क्यों परे बही यह वो ट्रांस्पैरेंट लास था बट सॉरिद भी एज तो उसके पैर क्या है पड़े और जब बाहर शपे तो भी यह कीचर में निसान चटने लग गये और यह इसके इसली इनफ फ्रां द बॉइस फॉल प्रेस इन लंडन वह उन लड़कों से तो पचके भाग गया जलंदी से जो लड़के उसको लंडन में उसके पैर में निसा लंडन विदाउट उसने क्या किया कि एक नॉमबर में बैड समय चुल लिया मलब भागने के निर्णे चल लिया उसने वो नॉमबर था कौट था बिद नॉमबर अचे एंड उसने किया गया अधिट वास दा मिड़ विंटर मिड़ी ती अधिए वास बिटर्ग ली कोड एंड रूट विदाउट विदाउट क्लाउट सब्सक्राइब हावा से बचाने लिए के पास कपड़े भी नहीं तो गली पे भागने बजाए इसने सोचा यार कोई लंडन की बड़ी से दुकान पर चलते हैं को इसको रोड़ा हीट करते हैं क्योंकि ठंडी लग रही थी कपड़े थे नहीं and closing time arrived और जिब दुकान बंद होने वाली थी तो उसी समय ये दुकान में बहिया जी विजिट किये कौन बहिया जी ग्रिफिन ऑके साइनिस्त है जो एंड खर क्या हुआ जाए जो पर चलते हैं और जाए दुकान बंद हो इसने की बड़ीय कपड़े पहने बड़ीय से खाया और भी बिना एक्पंस के विड़ाउ अनी एक्पंस इसे एक भी खर्चा नहीं करना पड़ा और जाए ब्रोक विड़ाइ पैनली जिसे को बॉड़ी क्या हो सके और एंड उना कलते त rifn yoda लियुंग खोल को L कॉटल बहुं को पहल लिया और बाचर क्या मेंदय को चिख वालओ वाली आयंद ते जोधान हो लमीरीश है यहां जाचना कंवUCK…? हुआ he became a fully dressed and visible person अब उसने क्या दिया पूरी तरीके से dress pan लिया अब dress pan लिया तो body transparent थी कपड़े तो नहीं थे तो फिर से वो क्या दिखने लगा विजबल पर्सन अब चैर तो भी नहीं दिख रहा था ना देखो उसके भी कुछ बिवस्ता करके बैठे हैं लिया देखो क्या करते हुआ उसमें एंड फिर क्या हुआ है नुने कि in the kitchen of the restaurant he found cold meat and coffee अब restaurant ये kitchen में इन्हें cold meat मिला और coffee मिली बस अब इसने की sweets और wine जो थी मिठाई और जो wine थी वो ग्रोसरी सॉप से और लेके आया हुआ था finally he settled down to sleep on a pile of quilt pile of quilt मतलब क्या था रजाई के डेर में finally जाके क्या हो गया सो गया खाना का या कबड़े पेन और रजाई के डेर में क्या हो गया सो गया and if only griffin had managed to wake up in good time all might have been well अगर griffin क्या है सही समय पो उठ जाता तो साल सब्ची के क्या होती सही होती but as it was and he did not wake up until the assistants were already arriving next morning और वो तर तक सो रहा था जब तक की श्टोर कोरने वाले assistants सुबह आये तो फेर क्या हो यह तभी भी सो रहा था जब उसने उनमें से दो इंसान को देखा कि मतलब दोनों आ रहे थे assistant जो उसे दुकान के and approaching कि वो उसकी तरफ आ रहे है he parried वो घबरा गया and begin to run और वहां से क्या रहने लगया भागने लगया they naturally gab chase और उन्होंने क्या गया उसको पीछा किया and in the end he was able to escape only by quicking taking off his nively found claws और last week जाकर वो भाग पाया क्योंकि उसने सारे कप्टे जाग लिया उतार दिये जब सारे कप्टे उतार दिये तो ठोगया transparent अब वो वहां से भाग गया so once more he found himself invisible but napped in the chill January year तो फिर से उसने क्या किया खुद को पाया कि मैं क्या हूँ invisible but January year क्या थे घंड थी तो इसके बाद क्या हुआ क्यों चिलचलाती गर्मी में खुद को पाया and this time he decided to try the stock of a theatre company in the hope of finding not only cloth but also something that would hide the empty space above his shoulder and severing with cold he hurried off Dury Lane the center of the theatre world अब लास्ट पर क्या हुआ इसने एक इस्टोर की खूजनिक कोसिस की इस्टोर मतलब थेटकली मतलब जो नाटक कंपनिया होती है उसको उसने अप्रोच लिया इस मकसद से कि सायद यहां पे मुझे कुछ ऐसा मिलेगा जो कि मैं अपने पूरी बॉड़ी को कवर कर सकूंगा और सोल्डर के उपर की बॉड़ी को भी क्या कर सकूंगा कवर तो यह वहाँ पर क्या हुआ गया and he soon found a suitable shop अपी finally जाकि इसको एक suitable shop भी मिल गई नाट कंपनी की he made his way invisible upstairs and came out a little later wearing bandage उसने के बैंडे पहने and round his forehead तो दीखेगा ना तो उसने आपके लिए बैंडे को पहन लिया dark glasses और उसने color वाले क्या पहन लिये and false nose और एक जो नोज आती जो कर बाई रेडर कल लिये उसने यहाँ पे नोज पहन लिये मतलब कि उसने इतना cover किया और इतना cover कर लिया बचाहिए आप देखो इसमें क्या लगता है big bursty side whiskers उसने side whiskers बोलते हैं तो उसने यहाँ बड़ी-बड़ी side whiskers पहन लिया and large hat और एक बड़ी-इसी क्या पनी cap so that कि याला हिस्सा भी क्या हो सके छिप जाए and to escape without being seen और जैसे वो भागनी कोशिश कर रहा था कि कोई हमें देखना बाई को तो देख लेगा तो याँ पैसा पे करना पड़ेगा and he casually attacked the shopkeeper from behind उसने पीछे से shopkeeper पीछे क्या कर दिया पास जितनी भी मनी मिली उसने सारी के लिए रॉब्ड लिए और वहां से क्या हुआ निकल गया and eager to get away from crowd London he took a train to the village of Iping और पर वहां से उसने लंडन से एक train पकड़ी जो की Iping के लिए जा रहे थी Iping चला गया and where he bood two rooms at the local inn और वहीं पे एक local inn थी Iping में वारक उसने का गया एक hotel गया and the arrival of a stranger at an inn in winter was in any case an usual event a stranger of such uncommon appearance set all terms wagging और थंड के समय में इन में किसी stranger का आना ये क्या था एक आसामान गठना थी and a stranger of such uncommon appearance set all terms wagging और इस stranger को देखके सबी लोग बाचित करना start कर दिया कि यार ये इतिरात को ठंडी में कैसे ठीक है Mrs. Hall Mrs. Hall जो थी वो जो इन की मालक मालिक था उसकी wife थी to Mrs. Hall the landlord's wife and made every first to be friendly उसने बहुत कोसिस की कि इसके साथ में friendly हो जाओ और अब है वो किसी दोस्त बनाता तो उसका दोस्त जान जाएगा सांगाल कैसा है तो उसने का गया रिजट कर लिया आइंड वांट तो मिक फ्रैंट से विडियू ठीक है एंड उसके बाद क्या हुआ बट ग्रिफिन हैड नो डिजार टॉक लिए पास कोई बात करने का वह नहीं था ठीक है उसके बात करना नहीं सॉलिट्यूड कर सको मतलब की अखेला पन में सूद कर सकों अकेले रह सकों एंड आइड नोट विश्टू बी डिस्टर्ब्ड इन माई वर्क एंड मैंने चाहता हुए कोई मुझे मेरे काम में डिस्टर्ब्ड करें बेसाइड से एंड एक्सिदेंट हैस अफेक्टें क्या कर लिया है इस कारण में चैरे पर क्या लगा हुए हूँ ग्लास नोस और उसके फोरेट पर बेंड लगा रखा था विसकर्स तो उसने बुला इस लिए तो मिसिस हॉल जो थी वह क्ला हुए कॉम्प्रमर्स ओक्यों ठीक है वह समझ गही है यहां आटे की बंदा सही बो जुषेला एंड इन विव ओफ दफेक्ट था येट ही हैड पेड रही इन एडवांस और उसने गया कि या उनको एडवांस में पैसा दे दिया कि अब यार तुम बोलना मत ठीक मेरे से कुछ बोलने ही जरोत नहीं है उसने एडवांस में मिसस हॉल को पैसा दे दिया एंड पैसा बोलता है ठीक है उसके बाद क्या हुआ मिसस हॉल प्रिपेर दो एक्स्क्यूज इस इस हैबिट एंड इरिटेर्ट टैमपर उसका जो बुस्तायला जो विजाज था उसको उन्होंने इग्नोर किया क्यों पैसा मिल किया थे खीक है रुको जाके बट इस टोले मनी दिद नोट लॉंग लास्ट लॉंग लेकिन चोरी की मनी देजिए वह लंपे समय तक नहीं चली एंड प्रिवेंट ली प्रिजेंट ली रिफिन है थो एड्मिट एड रेडिक एड और इस समय ग्रिफिन ने एड्मिट किया कि यार मुझे अब दुवार देना है जिससे कि मेरे पास पैसा होना चाहिए बट पैसा उसके पास था नहीं ही प्रिजेंट ही प्रिजेंट हाओ इवर डैट ही वोस एक्सपेक्टिंग अचेग टू एराविं एट अनी मोमेंट उसने ऐसा ब्येव किया जब मलब मिसेस हॉल ने पैसा मांगा किया जब युआ बड्ग करा एता है तो वा आस एक्टन सी लूग उठे इन इक अवास नहीं पड़ी अन्यू एक अवास नहीं पड़ी अन्यू एक अलाव सुना पड़ी अन्यू और यूडे लूड दा चिंक आख मणी बियें थेंट प्रिजेंग अट कर लग शूडरी आब ल वेरी अर्ली इन दा मॉर्निंग, सुबह सुबह जल दी, अ क्लर्जी में इस वाइफ वर अवेकेट, बुरोग जब चुगे थे, और बुरोग इस्टिटी में किताब इता पढ़ रहे थे, अचाने सोरी सुनाई पढ़ा, तो उनकी डेफ से पैस्टिक निकालने की आवाज आ रही थी, चिंक ओप मनी, आ रही थी आवाज, विदाउट मेकिंग अनी नुआज, एंड विद आप पोकर, ग्रैप्च, फॉर्मली इन इस हैंड, अब देखते आगे क्या होगा, अब उसने बाद में अमेजमेंट ही उनको चौप गया हो लोग यार की कमरा तो खाली ही बट आवाज आ रही थी, एंड, ही एंड इस वाइब लुगड अंडर देश्क, उसकी वाइब उसने क्या हैंगिया अंडर देश्क में जाके देखा, एंड, बिहांड दे सर्टेन, एंड इवें अप दे चिमनी, और पिर बिहांड दे कर्टेन, सोरी, कर्टेन में परदों पीछे भी देखा, और चिमनी में भी देखा, देर वाज नौट साइब अप अनिवड़ी, वाँ आप किसी का नामों हिसान नहीं था, एंड, येट, देस्क हैड बिन ओपेंड, एंड, हाउस कीपिंग मनी वाज मिसीं, और पिर जब डेस्क देखा दो, खुली हुई थी, एंड, हाउस कीपिंग की जो मनी थी, वो क्या दे, वाँ पे नहीं थी, Okay, extraordinary affair, सबीन बोले ये आसामान गटना है, and the clergyman kept saying for the rest of the day, सारा दिन हो बोलता रहा, ये आसामान गटना है, ये सामान गटना तो नहीं है, मतलब कि पैसा चोरी हुआ, डेस्क खुली, और इंसान पुल कवरी में था भी नहीं, अच्छा, फिर क्या हुआ, The landlord and his wife were up very early, तो landlord उसकी wife क्या है, कि सुबह जल्दी से उपर आई, and were surprised to see the scientist door wide open, और उन्हों देखा, कि scientist सा गेर जो था पूरा खुला हुआ था, And, usually it was sat and looked, and he was furious if anyone entered his room, okay, and it was sat and looked, and he was furious if anyone entered his room, वो कहते थी यार, अक्सल तो यह गेर बन्द रहता था, और अगुछ गल्दी संथर आ भी जाय तो बहुँ जायादा, वो कुछ साता था, लेकिन आज पूरा गेर क्या था, खुला हुआ था, And, the opportunity seems to be missed, and they peeped round the door, उन्होंने क्या क्या अंदर जाका, And so, nobody had decided to investigate, उन्होंने क्या क्या अंदर कोई नहीं था, उन्होंने इन्वेस्टिगेट करने का मलब की डिक्सिनल लिया, कि मैं इस मैटर को थोड़ा समझते हैं, क्या है, कैसा है, The bed cloths were cold, bed cloths थो थे, bed जो था, वो क्या था, ठंडा था, जैसे विस्टर वीच आथ, थोड़े के लिए छोड़े हैं, ठंडे, तो ऐसे ही था, And, showing that the scientist must have been up and fought some time, मतलब क्या है कि उन्होंने ऐसा, मिल्लब कन्फर्म नहीं किया, और उन्होंने ऐसा जग्स किया, कि सायद, scientist कुछ समय पहले ही जग चुके हैं, क्योंकि बिस्टर गैसे थे, cold थे, अगर लेटा होता, तो महार भी क्या होता, गरम होते बिस्टर, तो क्या ह and the stranger stills and the cloths and panties and that he always wore, were lying about the room. अपर अचानक से उन्हों देखा कि जो panties, hat और फाल्समों जो पैंता था, वो अभी भी वहीं पर पड़े हुए हूए हूँ, मतलब कि इन्सान भी नहीं था और वो चीजन वहीं पड़े हैं, जो वो रोडली पैंता था, all of sudden, Mrs. Hall here the snake close to her ear, the head on the bedpost, leaped up and dashed itself into her face, तो अचानक से एक चेर वो नपी, बेड़ पोस्ट पे रखी थी cap उसकी जो थी, वो उठी उसके चैरे पे आके गिरी, and then the bedroom chair became alive, और bedroom chair नहीं होती है, जो भूल वहीं थी chair, जूलने वाली, वो कि अचानक से जिन्दा हो गई, मतलब कि वहीं हिलने लग and left foremost, वो सीधे आई, कसकते हुए, सीधे उनके पेरो पे लगी, and as she and her husband turned away in terror, और भी धवराद के वो डर के पीछे हट गए, and the extraordinary chair pushed them both out of the room, and then appeared the slams and locked the door after them, और अचानक से उनने देखा कि चेर वो थी क्यों होए, उनकी तरप आई, और चेर इंदर से उनको डखे लिए, उनक बोथ extraordinary चीज थी, Mr. Mrs. Hall almost fell down the stairs in high streaks, okay, पिट्या है कि Mrs. Hall and Muskyya stairs पे गिर गई, and he was convinced that उने ही भरोसा हुए, the room was haunted by spirits, कि इस कमरें के हैं, बूत परित आत्मा हैं, and that the stranger had somehow caused these to enter into her furniture, और वो इसमें के हैं कि आत्मा उनके फॉर्निचर, और वो इसमें के हैं कि आत्मा उनके फॉर नीचर पे है, my poor mother used to sit in that chair, मेरी जो मदर है, वो इस chair पे बैठा करती थी, sea moon, वो इसने बढ़ पड़ाया, to think it should rise up against me now, okay, and कि मतलब ये thoughts मेरी दिमाग में आ रहा है, फिरी कैसा हो सकता है, मतलब मेरी मदर इसमें बैठा करते थे, तो सीथे मेरे हैं उपर क्यों आ लिए, ठी and the feeling among the neighbors was that the travel was caused by witchcraft, okay, कि फिर वहां की neighbors दे पड़ोसी होता, उनने बोला कि जो भी घटना हुई है, वो इस से witchcraft की बैस होई है, मतलब कि यहां भी क्या भूथ के हिलाप्रा है, and इस भूथ लोग के द्वारा ही किया गया है, जाद रोना हुआ है, okay, and but witchcraft or not, विक्यों उनने बोला, witchcraft है या फिर नहीं है, when news of the bunch really at the clergyman's house became known, और यह भी चोरी की चीजे सुनी गई, clergyman की घर से, तो यह सीजे सेवर हो गई थी, क्या हो गई, सेवर हो गई, and the strange scientist was strongly suspected of having had a hand in it, कि मतलब इसमें कहीं न कहीं इस साइंटिस्ट का लब यह संदे इसको पर कहीं न कहीं इसका हाथ है, यह done हो चुगा था, and suspicious, suspicion, grieve even stronger when he suddenly produced some ready cash, and through he had admitted not long before, and that he had no money, okay, मतलब कि फिर अचानक सी यह suspect और गहरा हो गया, जब इसने क्या किया, उसको hard cash दिया, और पहले तो इसने अप्टिट किया तक मेरे पास कोई पैसा नहीं है, और अचानक से इसके पास में क्या गया, फिरे चीत और विचे कि क्या हो गई, strong हो गई, and the village constable was secretly sent for instead of waiting for the constable, अपि क्या एक गाउंग जो था, मतलब की constable, उसको बेजा गया, जा उसको पकड़ के, पकड़ हो जाते है, Mrs. Hall went to the scientist, तो constable का वेट करने के बाद बजाए, Mrs. Hall ने क्या किया, scientist के पास गही, and who had somebody mysterious appeared from his empty bedroom, तो उसने पूछा कौन हो, जो मतलब इसके एक खाली रूम में, तुम क्या हो, invisible हो, और दिखाई पड़ रहे हो, and he demanded, उसने ऐसा पूछने कोशे थी, and I want to know, how it is you came out of the empty room, and how you entered a locked room, और मैं यह जानना चाहती हूँ, तो कैसे एक बंद कमरे से बाहर आ गए, और एक खाली कमरे में अंदर चलेगा, यह जानना चाहती है, and the scientist was always quick tempered, और scientist जो था बहुत जल्दी के आए, hyper होने वाला इंसान था, and now he became furious, अब इसको गुछता आ गई, and you don't understand who or what I am, तो मैं नहीं पता है कि मैं कौन हूँ, okay, and मैं क्या हूँ, he shouted, वो चिलाया, कि तो मैं नहीं पता है मैं कौन हूँ, या फिर क्या हूँ, and very well, अच्छे तरीके से, I will show you, ठीक है, मैं तुम्हें बता हूँ कि मैं कौन हूँ और क्या हूँ, बजब गुस्ता गया, suddenly he threw up of bandage, whiskers, suspected, spackles, and even nose, उसने गया कि bandage, nose, spackles, और whiskers, सारे चीज़े निकाल को उसने भेग दिया, अब क्या है, एक दम से, जब यह bear हो गया, तो लोगों को दिखा या, कि कपड़े तो पहने हैं, बड़ इसका सरगायब हो गया, तो बीना, without head का इंसान उन्होंने देखा, और उसके बाद में क्या हुआ, कि बीना head का इंसान देखा, तो बोलने लगे, कि, and I took him only a minute to do this, उससे क्या गिया, केवल उसने बोला, कि मैंने केवल कुछ minute ही लिया, यह सब करने में, and the horrified people in the bar found themselves starting at the headless man, तो horrified, डरे वे इंसान बोलने लगे, अरे, headless इंसान है, यह कैसा इंसान है, इसका head ही नहीं है, Mr. Zaffer, the constable, to constable Mr. Jaffer, वहाँ पर आते हैं, now arrived, अब वहाँ पर आते हैं, and was bit surprised to find that he had to arrest a man without a head, वो ऐसा बोलते हैं, कि मुझे एक ऐसे इंसान को arrest करना है, जिसका कोई head है नहीं, जिसका कोई sir नहीं है, but Zaffer was not easily prevented and from doing his duty, लेकिन Zaffer को नहीं मना किया गए था उसको अपनी ऐसा काम देने से, क्योंकि उसको एक warrant था, if a magistrates warrant ordered a person's arrest, then that person had to be arrested, without or with head, मतलब अगर magistrates नहीं order दिया है कि एक इंसान को arrest करना है, तो उसको arrest करना है, with head or without head, चाहे sir हो यफिर sir नहीं हो, ऐसा उसको चाहिए, there followed a remarkable scene as the policeman tried to get hold of a man who was becoming more and more invisible as he threw off the governments after another, तो महाँ भी क्या है कि एक रिमार को रहा अजीब सा सेर के रिये हो गया, जब वो एक ही करके अपने सारे कपड़े उदार रहा था, तो महाँ भी क्या है कि वो इंसान invisible होता दिखाई बड़ रहा था, फिर क्या है क्या है उसने अपने सार को देख ही नहीं पा रहा था, कुछ इंसान उस कॉंचेबल की help करना चाहा रहते, अपने उसने अपने उसने खुद को पाया कि उसको एक पंच दिया गया मूपे और वो जाके प्राम से गिर गया, इन दा एंड जफर वोज नौग्ड अंकॉंसियस एंड लास्ट अटेंट तो होल्ड ऑन अंसें सांटेज, जैसे उसने आखरी अटेंट किया उसनों पकड़ने के लिए तो उसने एक हिट मारा उसक्रेज के गया हिट किया पंच दिया, एंड देर वर नर्वस एंड वो घहरा गया, एक्साइटेड क्लाज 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 आई कि पकड़ो पकड़ो उससे पकड़ो छीक है, कोई नहीं चाहता था कि उसका हाथ कहाँ पर है उसको कैसे पकड़ा जाए, तो हमारे जो स्टार्टि में क्वर्शन थे वह वह वर्शन यह था कि क्या ग्रिफिन ने उसका यूज गिया या फिर मिस्यूज किया तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करेंगे और I hope कि आप इस चैप्टर संग में आया होगा कि इसमें पूरी बात कि यह ग्रिफिन की हुई है आपको चैप्टर में तो इतना समझना होता है जिसलिए हमारे जो टॉपिक होते हैं उसे पूर्शन आते हैं या फिर पूएंट फॉर्स आते हैं या फिर हमारे मुल्टिब क्वारे मुल्bal नहेद आते हैं वह मैं शॉपियादी रहर होते हैं ?